Hello friend, me Siddharth Raj, welcome back to my another video. आज मैं manipal के मार्क्स वर्सेस रैंक के ऊपर एक डिस्कशन करना चाहता हूँ। आप सभी ने मुझसे instragram पे पूछा था, भैया मेरा इतना मार्क्स आया है, मेरे को manipal मेन कैंपस में कौन से ब्रांच मिलेंगे, जयपुर में कौन से मिलेंगे, सिक्किम में कौन से मिलेंगे। और मैं आपको बता देता हूँ, इस वीडियो को देखने के बाद मुझे नहीं लगता और भी कोई वीडियो देखने की जरूरत पड़े आपको, ठीक है। और मैं अभी जस्ट आपको बताता हूँ कितने कितने मार्क्स पे आप सिक्योर हो, आप कितने कितने रैंक तक, कितने मार्क्स में कितने रैंक बनेंगे, सारा इस वीडियो में मैं कवर करूंगा। और ये भी बता दूंगा manipal में स्कॉलरशिप का क्या फंडा है, ठीक है, manipal जयपुर में, manipal कर्नाटक में, सारा चीज़ को मैं इस वीडियो में क्लियर करूंगा। आप इस वीडियो में एंड तक बने रहें। चलिए मैं आपको सबसे पहले मार्क्स बता देता हूं कितने कितने मार्क्स के ऊपर आप सेफ हो, मतलब सीएससी ब्रांच के लिए। हल्का सा इधर उधर वैरी हो सकता है, क्योंकि मैं बता देता हूँ लास्ट ईयर मैंने खुद manipal का councling किया था और उससे एक साल पहले मेरे भैया ने किया था और इस बार मैं अपना खुद भाई का करा रहा हूँ। इसी कारण से मैं आपको कंप्लीट नॉलेज इस वीडियो में दे दूंगा। इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें। चलिए मैं आपको बताता हूँ। अगर आप सी एस आई टी, सबसे पहले मैं, मैं बता देता हूँ जयपुर कैंपस में अगर C S I T, C C, D S, ये सब का तो मतलब उस सब में मतलब क्या होता है, स्कॉलरशिप का मैं फंडा बता दूंगा। जयपुर के बारे में पूरा स्कॉलरशिप का फंडा बता दूंगा, क्या स्कॉलरशिप का फंडा है वहाँ पे। चलिए सबसे पहले मैं मार्क्स को डिस्कस करता हूँ, कितने कितने मार्क्स पे क्या क्या मिल रहे हैं। अगर आपका अगर 190 प्लस मार्क्स है तो मतलब आप सी एस सी ब्रांच के लिए मतलब कंफर्टेबल हो। अगर वन एट्टी, वन नाइन्टी से लेकर के 180 तक है तो I T, 180 से लेकर के 165 है तो डी एस। आप मानिए मैं कर्नाटक के बारे में डिस्कस कर रहा हूँ, और कर्नाटक वाला में मिल रहा है इतना पे, तो मैं अच्छे मैं कंप्लीट मैं वीडियो में बताता हूँ, जयपुर के बारे में फिर से बताता हूँ, एक मिनट वेट करो। डी एस जैसे डाटा साइंस के लिए क्या है, एक सौ, one sixty five to one fifty marks अगर है आपका तो डी एस आपको मिल जाएगा वहाँ पे। 150 से लेकर के 135 है तो आपको ई सी मिल जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन। अगर 135 टू 120 है तो इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स मिल जाएगा। 120 टू 110 है तो आपको ई, ई आई मिल जाएगा वहाँ पे, नया ब्रांच है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन, ठीक है। उसके बाद आपका अगर 110 से लेकर के 100 मार्क्स तक है तो आपको मैक-, मैकेट्रॉनिक्स मिल जाएगा। अगर 100 प्लस मार्क्स है आपका तो आपको मैकेनिकल मिल जाएगा, ठीक है। अगर 100 से 90 के बीच में है तो ऑटोमोबाइल मिल जाएगा आपको, एरोनॉटिकल के लिए या फिर 90 प्लस आपको मार्क्स चाहिए। ये मैं क-, manipal कर्नाटक मेन ब्रांच के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए आप उसी के हिसाब से आप जयपुर में पता कर सकते हैं। जयपुर में क्या हो गया, जैसे 150 से लेकर के अगर 150 प्लस है आपको तो सी एस मिल जाएगा आपको। मैं स्कॉलरशिप के बारे में नहीं बता रहा हूँ आपको, सिर्फ यहाँ पे बता रहा हूँ किस तरह से आपको सी एस मतलब कितने मार्क्स पे आपको सी एस यहाँ पे मिल रहे हैं। 150 मार्क्स अगर प्लस है आपका तो सी एस आपको मिल जाएगा, कंफर्म रहना ये सब। हल्का सा मतलब जैसे मैं 150 बता रहा हूँ तो यहाँ 145 हो सकता है, 155 हो सकता है, ten marks, ten marks, fifteen marks का वेरिएशन हो सकता है, 5 टू 10 टू 15 मार्क्स का वेरिएशन हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है। अगर आपको 150 से लेकर 140 तक है तो आपको IT मिल जाएगा, 140 टू 130 है तो आपको सीसी मिल जाएगा। सीसी न्यू ब्रांच खुला हुआ, सीसी और डीएस वहाँ पे न्यू ब्रांच है, ठीक है, कर्नाटक वाला में भी और आपका जयपुर वाला में भी।
और आपका डीएस के लिए 130 टू 120, ठीक है। ईसी के लिए वन, वन हंड्रेड प्लस अगर है आपको तो ईसी मिल जाएगा। ट्रिपल ई के लिए आपको 90 प्लस है तो मिल जाएगा। बाकी सब के लिए उतना मार्क्स नहीं चाहिए, एट्टी, एट्टी, सेवेंटी, सिक्सटी है तो आपको मिल जाएगा। और मैं सिक्किम की बात करता हूँ, सिक्किम में अगर 100 प्लस मार्क्स है आपको तो आपको मतलब सी एस सी से लेकर जो ब्रांच चाहिए सबको सब मिल जाएगा। मतलब अगर आपको चाहिए वहाँ मानिए आपको ई सी ई चाहिए तो अगर आप सिक्सटी, फोर्टी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी भी है तो आपको मिल जाएगा, पर वहाँ पे सी एस के लिए कम से कम आपको 100 प्लस होना चाहिए, 100 भी है तो वहाँ तक भी मिल जाएगा। चलिए मैं अब डिस्कशन करता हूँ रैंक के ऊपर, किस तरह से manipal का रैंक बन रहा है, ठीक है। ये मैं, ये मैं डाटा जो हो, अ, 2019 और 20 के बेसिस पे बनाया। 20 तो लास्ट टाइम जो मैंने दिया था और उससे पहले जो मेरे भैया ने दिया था वो दोनों का एनालिसिस करके मैं बनाया हूँ। बाकी कुछ गूगल भी मैं किया हूँ और एक दो भैया हैं तो उससे भी पूछा था भैया आपके समय में कितने कितने मार्क्स पे क्या मिले थे, क्योंकि जान रहे हो अभी ऑनलाइन एग्जाम हो रहा है, मतलब ज़्यादा मार्क्स लाने के बावजूद तुम्हारा रैंक कम हो रहा है। जो लास्ट टाइम मेरा हुआ था, मेरा कितना आया था, फ-, लगभग 450 मार्क्स आया था, तब मेरा 9 के रैंक बना था, ठीक है। चलिए मैं उसी के हिसाब से मतलब भैया लोग से ही बात किया हूँ, भैया आपके समय में क्या कितने मार्क्स आए थे, और मेरे समय का तो मैं जानता ही हूँ क्योंकि मैंने खुद ही एडमिशन लिया हूँ यहाँ पे। और चलिए मैं आपको बताता हूँ क्लियर करके, अगर 195 प्लस है आपका तो आपका रैंक हो जाएगा 2.5 के के अंदर, ठीक है। अगर 190 से लेकर के 180 तक है, ठीक है, 2.5 से लेकर 3.5 के तक आपका रैंक बन सकता है, ठीक है। मतलब एग्जैक्ट नहीं बता रहा हूँ, इसी के, इसी के रेंज के बीच में रहेगा, ये मैं श्योरिटी के साथ बोल सकता हूँ। जिस दिन आपका रैंक आएगा उस दिन आप देख लेना, ठीक है। चलिए मैं बताता हूँ, अगर वन, कहाँ तो मैंने 180 से लेकर के अगर 170 तक आता है, 3.5 के से लेकर 5 के तक आपका रैंक बन सकता है, ठीक है। अगर आपका 170 से लेकर के 160 मार्क्स तक है आपका तो 5 के से लेकर 6.5 के तक आपका रैंक बनेगा। अगर आपका मार्क्स 160 टू 150 है देन आपका 6.5 के से 8 के तक आपका रैंक बनेगा, ठीक है। उसके बाद मैं बता देता हूँ 150 से लेकर के 140 तक है तब आपका रैंक बनेगा 8 के से लेकर के 10 के तक। अगर आपका मार्क्स 140 टू 130 है तब 10 के से लेकर के 12 के तक बनेगा, ठीक है। उसके बाद क्या है, 130 से लेकर के 120 तक अगर आपका मार्क्स है तो 12 के से लेकर के 14 के तक बन रहा है। अगर आप, मैं और आगे बताता हूँ, अगर 120 से लेकर के 110 तक है तो 14 के से लेकर के 16.5 के तक आपका रैंक बन रहा है। अगर 110 से लेकर के 100 तक है, 16.5 से लेकर के 19 के तक बन रहा है। अगर 100 तक है तो उसके बाद 19 के से लेकर 25 के तक है। उसके बाद आप अनुमान लगा सकते हो। जैसे कभी-कभी क्या होता है, अगर आपने एग्जाम दिया आपका 35 के, फोर्टी, 35 के या फिर 30 के तक भी है तो आपको manipal का उसमें सिविल उविल सब ब्रांच, सिविल हो गया, फूड टेक हो गया, बहुत सारा ब्रांच है वहाँ पे, मीडिया टेक्नोलॉजी, ये सब, ये सब आपको मिल जाएगा। इसी कारण से मैं उसके, उसके रिगार्डिंग को डाटा कलेक्ट नहीं किया हूँ, उसके रिगार्डिंग आप देख लेना वहाँ पे कुछ समय के बाद उसको मतलब, मतलब हाई रैंक, मतलब हाई आपका चला गया, थर्टी के भी चला गया रैंक, तो फिर भी आपको मिल जाएगा, उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना।
जो जो मेन मेन ब्रांच है मैं उसके रिगार्डिंग खुद भी सर्च किया हूँ, अपने टाइम का भी मतलब स्क्रीनशॉट जितना था मैं निकाल के खुद उसको एनालिसिस किया हूँ, भैया लोग से ही पूछा हूँ, उसके बाद मैं ये वीडियो को बना रहा हूँ, ठीक है। और मैं आपको बता देता हूँ स्कॉलरशिप का क्या फंडा है। अगर आपका रैंक अगर वहाँ पे सिक्स के के, के अंदर है आपका रैंक तो आपको जयपुर वाला में स्कॉलरशिप मिल सकता है। अगर टू के, थ्री के, फोर के, फाइव के, अगर पाँच हज़ार के अंदर अगर आपका रैंक है तो आपको हंड्रेड परसेंट आपको जयपुर वाला में स्कॉलरशिप मिलेगा। अगर आपको स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग वीडियो चाहिए तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना। इंस्टाग्राम पे डीएम करके ये मत पूछो भैया मेरा इतना मार्क्स आया है तो मेरे को क्या मिलेगा, ये कमेंट सेक्शन में बता दो, क्योंकि मैं देखो इतना मेरे को टाइम नहीं मिल रहा है जो मैं एक एक को रिप्लाई कर दूँ, मैं पर ट्राई कर रहा हूँ सबको मैं रिप्लाई कर दूँ, इसीलिए चलो ठीक है। मैं अगर आप लोगों को चाहिए स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग किस तरह का स्कॉलरशिप manipal प्रोवाइड करता है, कर्नाटक वाला, जयपुर वाला, सिक्किम वाला, तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं जरूर उसके रिगार्डिंग एक वीडियो बना दूंगा। अगर अगर मेरे द्वारा दिया गया इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और एक लाइक they दो यार, मैं तुम्हारे लिए सबसे पता कर करके मैं एक वीडियो बनाता हूँ। Thank you.